जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत अभिनंदन सभी साथियों का। एक बार पुनः आप सभी लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। जिन साथियों का इंतजार है कि नई भर्ती, तो सबसे पहले तो नई भर्ती को लेकर मैं बात कर रहा हूं, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा इस वीडियो को। नई भर्ती के बारे में बता दूं, एक सबसे पहले सभी साथियों की समस्या यह है कि एज क्राइटेरिया क्या रहेगा। अभी फिलहाल एक रिलेशन भर्ती है जो कि अपने होने वाली है गोवा के अंदर, और उस भर्ती के अंदर वही लाडलों जो जनवरी के अंदर होने वाली, कहाँ कब होगी, जनवरी में। तो जनवरी में होने वाली भर्ती है और उसका एग्जाम तो 10 मार्च को ही होगा, लेकिन उसके अंदर एज क्राइटेरिया की बात करते हैं, देखो एक यूएच के रिलेशन पे यदि अपन चेक करते हैं तो एक बार थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा मेरे साथियों, मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखो two S T centre Punjab, Punjab और गोवा, सॉरी पनाजी गोवा, ये पनाजी गोवा की एक वैकेंसी है लाडलो, देखिएगा। इसके अंदर <clears throat> जो टोटल क्राइटेरिया है वो क्या रहता है, देखो ये स्पेशल लिखा हुआ है कि 19 जनवरी को ये रिलेशन भर्ती है वो शुरू की जाएगी। स्पोर्ट्समैन और ओपन की भर्ती है, पूरे भारत के उम्मीदवार इसमें भाग ले सकते हैं। इसके पास नेशनल और इंटरनेशनल लेवल का स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट होना जरूरी है। आप रिलेशन भर्ती देख सकते हैं, ठीक है। चलिए <clears throat> यदि बात करते हैं डेट ऑफ रैली, तो 19 जनवरी से स्टार्ट होगी आपकी। इसके अलावा सिंगल, ये इसका जो सेंटर है उसका नाम है सिंगल ट्रेनिंग सेंटर, ठीक है, पनाजी गोवा के अंदर है, ठीक है। इसके अलावा इसमें ये जो भर्ती है उसमें अग्निवीर GD टेक्निकल ट्रेड और स्पोर्ट्समैन के लिए भर्ती होगी, और रैली रिलेशन ओपन स्पोर्ट्स, मतलब एक तो स्पोर्ट्समैन वालों के लिए ओपन है और साथ ही साथ जो विद्यार्थी स्पेशली किसका है रिलेशन रखता है फादर का चाहे ब्रदर का, उसके लिए होगी, ठीक है। और यदि अपन बात करें इसके अंदर ये जो क्राइटेरिया है वो क्या रखा गया है, तो उसके बारे में एक बार देख लेते हैं, थोड़ा सा देखिएगा। <clears throat> इसके अंदर एज क्राइटेरिया के बारे में लिखा हुआ है स्पष्ट, ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में देखते हैं। देखो ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, यदि मैं इसकी बात करता हूं तो आप इसको चेक कर सकते हैं। यूएच के relation rally to single training centre Goa from 19 जनवरी से 24 जनवरी to 24 January under Agnipath scheme. Agnipath scheme के अंदर ये होने वाली है, 19 जनवरी से चलेगी ये, ठीक है, और 24 तक चलने वाली है। और इसका जो एग्जाम है 10 मार्च 2024 को होगा, स्पष्ट लिखा हुआ है 10 मार्च को इसका क्या होगा, एक मिनट के लिए मैं आपको बता दूं, एग्जाम है आपका 10 मार्च को होने वाला है और ये भर्ती चलेगी 19 से लेकर 24 तक चलेगी, ठीक है, ओके। इसके अलावा देखो थोड़ा सा इसमें और देख लेना कौन कौन से ट्रेड है। इसमें टेक्निकल का है, टेक्निकल का कंप्लीट है, टेक्निकल है, GD है, आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट्समैन है, अग्निवीर टीडीएन और ड्राफ्ट्समैन है, और हाउसकीपर वाशरमैन के लिए ये भर्ती रहने वाली है, ठीक है। इसके अंदर जो एज क्राइटेरिया है वो इसके अंदर जो GD का जो एज क्राइटेरिया है वो इसमें रखा गया है 1 अक्टूबर 2002 ही रखा गया। क्या रखा गया? 1 अक्टूबर 2002। कहीं ना कहीं आपको खुशखबरी मिल सकती है कि जो जनवरी में भर्ती होगी उसमें भी एज क्राइटेरिया यह है, तो आप ये चेक कर सकते हैं कि आने वाली भर्ती में भी बिल्कुल आपको फायदा मिल सकता है। GD वाले विद्यार्थियों के लिए, साथ ही साथ जो नर्सिंग असिस्टेंट की मेरे लाडले तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बढ़िया मौका मिल सकता है। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, कहीं ना कहीं आपको GOOD NEWS है वो बिल्कुल मिल सकती है, क्योंकि आप ये खुद देख सकते हैं कि जो जनवरी में भर्ती स्टार्ट हो रही है उसके अंदर 1 अक्टूबर 2002 से गणना की जा रही है। लेकिन आपको पता है पिछली बार जब ये भर्ती अप्रैल में आई थी तो उस समय भी गणना यहां से की गई थी, तो चांस बन सकता है कहीं ना कहीं खुशखबरी मिल सकती है। मैं ये नहीं कर रहा हूं कि 100% मिलेगी, लेकिन जो फरवरी में आने वाली वैकेंसी है उसके अंदर मिल सकता है चांस, ठीक है। और नर्सिंग वाले लाडलों के लिए 1 अक्टूबर 2000 से गणना उस टाइम की गई थी, ठीक है। हो सकता है इसमें भी कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से चेंजेस नहीं मिले, तो यदि चेंजेस नहीं मिले तो आप सभी लोगों के लिए खुशखबरी रहेगी। यदि मान लो चेंजेस हो जाए तो बात एक अलग है, लेकिन आप तैयारी करते रहे। वैकेंसी आपकी 100% है, वो फरवरी के अंदर ही होने वाली है, वैकेंसी फरवरी के अंदर ही होने वाली है। और इस इसका जो एग्जाम होगा ना लाडलो, वो आपका अप्रैल में होने वाला। कब होने वाला है? अप्रैल में। लेकिन जो रिलेशन की अभी भर्ती आई है उस भर्ती में एग्जाम 10 मार्च को रखा गया, चाहे वो GD का है, ट्रेडमैन का है, चाहे नर्सिंग असिस्टेंट का है, किसी का भी रिलेशन वालों के लिए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं एज को लेकर विद्यार्थियों के सवाल थे कि सर मैं क्या करूं क्या ना करूं, तो चिंता मत करो, कहीं ना कहीं खबर आपके लिए बढ़िया हो सकती, ठीक है। दूसरी बात यह है कि कुछ लाडले ऐसे हैं कि सर हम पढ़ना चाह रहे हैं, कोर्स पढ़ना चाह रहे हैं, हम कैसे पढ़ें क्या पढ़ें। तो मैं आपको बता दूं, आज ही तो आज ही आप प्ले स्टोर से जाकर लक्ष्य आर्मी एप्लीकेशन है, उस लक्ष्य आर्मी एप्लीकेशन पे जाकर आप अपनी तैयारी को बेहतरीन कर सकते हैं। जिनका एग्जाम 10 मार्च को है उनके लिए विशेष हमारे पास बैचेज है, चाहे वो एनए की तैयारी कर रहा है, चाहे वो GD की तैयारी कर रहा है, चाहे वो टेक्निकल की तैयारी कर रहा है, सबके लिए हमारे पास स्पेशल बैच है। ऑफलाइन बैचेज भी है, आप हमारे साथ कांटेक्ट करके बिल्कुल ऑफलाइन बैच भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। ओके, जय हिंद, जय भारत, राम राम साहब।